Guys देखो, पिछले साल ना मिड रेंज फोन्स के अंदर एक फोन का कैमरा बहुत तगड़ा था और वो था Realme ten Pro Plus। इस बार ये आ गया है हमारे पास में Realme eleven Pro Plus and camera I must say Realme is really focusing on। तो आज आप इस वीडियो को देखते रहिए आगे लाइक और शेयर करते हुए हम करते हैं अनबॉक्स इसी येलो येलो बॉक्स में आने वाले Realme eleven Pro Plus को और देखते हैं कि आखिर इसके अंदर क्या Pro है और क्या प्लस है और कैमरा में स्पेशली Realme ने क्या नए इंप्रूवमेंट्स किए हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गौरव, आप देख रहे हैं Technical Guruji. चलिए शुरू करते हैं। यार it's always fun to unbox, you know Realme की जो येलो वाली पैकेजिंग है ना, ये दूर से ही चमक के आती है। मतलब दुकान में घुसोगे ना तो आपको ऐसे पीले पीले एकदम ऐसे डब्बे दिखे दिख जाते हैं। यहाँ पे हमारे पास में dare to leap as expected with Realme और a great story since the first leap. ये हर बार ना कुछ ना कुछ नया लिख देते हैं यहाँ पे। अगर हम बात करते हैं इसके अंदर हमको या nothing much, SIM tool, reading material और फिर ये केस, और केस का ये पीछे का डिजाइन आपको बताता है कि कैमरा कैसा होने वाला है इस फोन का। यहाँ पे अगर हम देखते हैं नीचे तो फिर हमारे पास में रखा है ओएसिस ग्रीन कलर में आने वाला ये Realme eleven Pro Plus। बात करते हैं बाद में। ये काफी इंटरेस्टिंग चीज है because हमारे पास में है हंड्रेड वॉट्स आउटपुट के साथ में आने वाला बड़ा सा सुपर वूक अडेप्टर जो कि फोन की बैटरी को बहुत तेजी से रिचार्ज करेगा। And then finally we have U S B A to U S B C cable. यहाँ पे यार देखो हम बात करते हैं फोन की ना, और ये तो काफी यूनिक काम हो गया है Realme की तरफ से। भाई ऐसा फोन का डिजाइन मैंने आज तक नहीं देखा। आपको एक तो ये जो सॉफ्ट टच ऐसा लेदर वाला फील मिल रहा है, बीच में तो लगता है कि ऐसे जिप थी, वो जिप को बंद किया है because the pattern is like this. आपको साइड में स्टिचिंग जो है उसका भी एक जो है डिजाइन एलिमेंट मिलता है। Realme का लोगो है यहाँ पे, काफी स्लीक काफी लाइट ये फोन फील होता है। हम उसको बूट कर देते हैं। Yes, here it is. Let's see this phone in detail now, Realme eleven Pro Plus. तो गाइस देखो, जैसा आपने देखा बेसिकली ये जो Realme eleven Pro Plus है ये अपने साथ में काफी यूनिक डिजाइन का एंट्री लेके आता है। और मजे की बात कि यहां भाई Realme ने कोलैबोरेट किया है एक एक्स गुची डिजाइनर से। मतलब भाई ये फैशन जो है वो शायद अपने साथ में ब्लेंड करके लेके आता है फोन, जहां पे इनफैक्ट ये जो फिलहाल इसका कलर है ऑलिव ग्रीन वाला, ये काफी यूनिक लगता है। वैसे इसके अलावा ये और बाकी दो अलग अलग कलर्स में अवेलेबल है।
और हमारे पास में you know ये वीगन लेदर के साथ में काफी एक इंटरेस्टिंग फिनिश लेके आता है। अगर हम बात करते हैं ओवरऑल फोन की भी तो काफी स्लीक और काफी लाइट फील होता है, जहां पे you know if you talk about the physical overview तो आपको राइट साइड में ये पावर बटन के साथ में वॉल्यूम you know rocker मिल जाता है। ऊपर हमारे पास में यहाँ पे सेकेंडरी माइक्रोफोन है, इसके साथ में फिर हमारे पास में ये एक स्पीकर ग्रिल है, left side neat and clean है और नीचे हमारे पास में ये फोन लेके आता है ये डुअल सिम ट्रे, साथ में we have the primary microphone, U S B C port and speaker grill. अगर हम बात करते हैं यहाँ पे यार इस फोन के अंदर एक मेजर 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 हाईलाइट के बारे में, तो वो बन जाता है इस फोन का ये कैमरा। और देखो जो कैमरा है वो यहाँ पे क्लियर लिखा भी है कि ये है दो सौ मेगापिक्सल्स का camera with O I S. इसमें दोस्तों यहाँ पे जो ये सेंसर लगा है ना, ये ऑफ कोर्स सैमसंग का सेंसर है दो सौ मेगापिक्सल्स वाला, जहां पे Realme ने इसके अंदर काफी और एनहांसमेंट्स कर दिए हैं। मतलब अगर हम बात करते हैं पिक्सल बिनिंग की, तो एक्सट्रीम लो लाइट कंडीशंस में टोटल सोलह पिक्सल्स कंबाइन हो जाते हैं, तो जो नेट इफेक्टिव आउटपुट बनता है वो बनता है साढ़े बारह मेगापिक्सल का और आपको मिलती है एक अच्छी नाइट टाइम फोटो। अगर आप चाहो तो पचास मेगापिक्सल्स के अंदर आउटपुट ले सकते हो, जहां पे चार पिक्सल्स कंबाइन हो जाएंगे, और या फिर अगर हम बात करें तो स्टैंडर्ड फुल हाई रेज दो सौ मेगापिक्सल्स का आउटपुट आपको मिल सकता है। Realme ने कैमरा में बहुत सारे जो हैं वो नए नए हमको मोड्स दे दिए हैं। स्क्रीन पे फिलहाल आपके सामने जो भी कैमरा सैंपल्स हैं हमने इस फोन से रिकॉर्ड किए हुए वो you know आप क्लियरली देख ही सकते हैं। तो with O I S you know आपको एक अच्छी फ्लेक्सिबिलिटी मिल जाती है, जहां पे इनफैक्ट हम बात कर रहे हैं up to four times lossless zoom की भी। तो ये है इसका camera which is of two hundred megapixels. साथ में हमारे पास में फिर कैमरा है एट मेगापिक्सल्स का अल्ट्रा वाइड एंगल शॉट्स के लिए। अगर उसमें ऑटो फोकस होता तो और अच्छा होता, फिर फोटोज आपके सामने हैं, और because auto focus नहीं है तो तीसरा कैमरा है दो मेगापिक्सल का मैक्रो शॉट्स के लिए। सेल्फी कैमरे की अगर बात करते हैं तो यार ये है थर्टी टू मेगापिक्सल्स का, और अगेन सेल्फी के एग्जांपल्स भी आपके सामने हैं। फिलहाल देख सकते हैं कि कैसे कैसे सेल्फीज जो है वो इस फोन से हम क्लिक कर पाए हैं। अगर हम बात करते हैं उसके आगे निकलते हुए तो इस फोन का जो ये स्क्रीन है ना, ये भी काफी you know interesting बन जाता है, because हमारे पास में एक सिक्स पॉइंट सेवन इंचेस का कर्व्ड एमोलेड स्क्रीन है और ये एकदम नो आपको ऐसा मिनिमल बेजल के साथ में एक अच्छा इमर्सिव एक्सपीरियंस प्रोवाइड कर देता है, जहां पे ये आता है one twenty hertz refresh rate के साथ में। और जिस तरीके से ये स्क्रीन है तो यहाँ पे आई केयर वाले भी बहुत सारे फीचर्स Realme ने इंक्लूड किए हैं, जहां पे you know for longer duration अगर आप यूज कर रहे हैं इस फोन को, चाहे आप वीडियोस देख रहे हैं, चाहे आप गेम्स खेल रहे हैं, चाहे आप इसको नॉर्मली भी यूज कर रहे हैं, तो आपको स्ट्रेन जो है वो आंखों पर नहीं मिलेगा और कहीं ना कहीं आपको एक अच्छा प्लेजेंट एक्सपीरियंस मिलने वाला है। और स्लीक तो खैर देखो फील होता ही है because of you know this curve mechanism. Of course हमारे पास में इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर है। और अगर हम बात करते हैं इस फोन के अंदर कंपोनेंट्स की, तो यहां पे गाइस लगा है MediaTek Dimensity seven zero five zero five G processor. साथ में हमारे पास में एट या फिर ट्वेल्व जीबी के रैम ऑप्शंस, जहां पे अप टू ट्वेल्व जीबी तक हम इसको एक्सपैंड भी कर सकते हैं with the help of dynamic RAM. और जो स्टोरेज है वो है to fifty six GB की। तो basically even in terms of performance we are getting a good deal here.
रैम स्टोरेज का कोई you know पंगा नहीं है। अगर हम बात करें यहाँ पे बैटरी की, this is very interesting because हमारे पास में इस फोन में पाँच हज़ार एम एच की बैटरी है और ये सपोर्ट करता है हंड्रेड वॉट्स की फास्ट चार्जिंग को। और यहाँ पे बॉक्स में हमारे पास में जो गैन चार्जर है वो हमें मिलता है, तो मतलब कहीं ना कहीं चार्जर ज़्यादा बड़ा या बल्कि भी नहीं है, कंसिडरिंग कि ये सौ वॉट वाला चार्जर है और हमको मिल जाती है बहुत ही ज़्यादा फास्ट चार्जिंग। मतलब फोन आधे घंटे से भी कम में फुल चार्ज हो जाएगा और केवल तीन मिनट में सत्रह परसेंट तक चार्ज हो जाती है इसकी बैटरी, तो वो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं देने वाली है। अगर हम बात करते हैं इसके अलावा you know अंदर क्या क्या है फोन में, तो ऑफकोर्स ये Realme U I version four पे रन करता है जो कि एंड्रॉइड थर्टीन पे बेस्ड है। आपको Realme के जो है वो कुछ कुछ you know features मिल जाते हैं जो Realme के फोन्स में आपको मिलते ही हैं। और प्री इंस्टॉल तो देखो भैया एप्लीकेशंस हैं यहाँ पे हमारे पास में, जोश भी है, मौज भी है। पहले तो एक काम करते हैं, जोश को हटाते हैं, जोश को करते हैं सीधा अनइंस्टॉल, नहीं चाहिए भाई हमको। मौज को भी करते हैं uninstall. Hot apps, hot games, ये सब चीज़ें तो हैं, लेकिन अच्छी बात ये चलो ठीक है आप इनको अनइंस्टॉल कर सकते हो एटलीस्ट। तो ये है guys Realme eleven Pro Plus। और मैं अगर आपको बताऊं कि you know what do I feel about this phone, तो it's good to सी कि Realme is bringing something revolutionary in this budget, because दो सौ मेगापिक्सल का camera with O I S definitely इस प्राइस ब्रैकेट में लेके आना एक बहुत बड़ा अचीवमेंट है। Display एक्सपीरियंस काफी एकदम आपको ऐसे फ्लैगशिप टाइप का मिल जाता है। Design is again quite you know sleek, काफी एकदम नया एलिमेंट लेके आता है। वेट जो है वो भी केवल एक सौ तिरासी ग्राम्स का ही है। तो या गाइज ये हो गई हैं सारी बातें you know जोड़ तोड़ के इसी Realme eleven Pro Plus के बारे में। और लास्ट ईयर भी मेरे को याद है Realme ten Pro Plus was definitely you know camera point of view से उस प्राइस रेंज में बेस्ट फोन था। और इस साल I can you know certainly say कि ये जो Realme eleven Pro Plus है और इसमें जो Realme ने अचीव किया है, जहां पे Samsung का H P three sensor use किया है, दो सौ मेगापिक्सल्स का O I S को यहाँ पे इंक्लूड कर दिया है, तो बाकी तो ये फोन देखो काफी इंटरेस्टिंग बन जाता है, but specially on a camera front this phone will definitely outperform the competition, ऐसा लगता है हमको इनिशियल इंप्रेशंस में। बाकी आप बताओ यार कि आपको ये फोन कैसा लगा और डिजाइन कैसा लगा। आप बोलोगे ना मेरा फोन पता है गुची वालों ने डिजाइन किया है, मतलब <laughs> ये ये काफी एकदम ऐसा इंटरेस्टिंग फैक्ट था, मेरे को पता नहीं था। तो this is Realme eleven Pro Plus। आप बताइए क्या है मन की बातें, वीडियो को लाइक शेयर करते हुए, नीचे कमेंट करते हुए, और मैं आपसे मिलता हूं सीधा अगले वीडियो में। फिलहाल वीडियो में इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।